Hello everyone, I hope you all are doing well. आशा करती हूँ आप सभी लोग बढ़िया होंगे। आपका स्वागत है हमारे चैनल Apni Pathshala Civil Services पे। मेरा नाम है दिव्या और आज के हम इस महत्वपूर्ण सेशन में One Nation One Election के बारे में चर्चा करेंगे। हाल ही में काफ़ी सुर्खियों में रहा है एक देश एक चुनाव का कॉन्सेप्ट, साइमल्टेनियस इलेक्शन का कॉन्सेप्ट। तो क्या है ये, कब से ये लागू होने जा रहा है, क्या हाई लेवल कमेटी की जो रिकमेंडेशंस है वो क्या रही हैं, साथ ही में क्या चैलेंजेस हैं One Nation One Election को लागू करने के पीछे, कौन-कौन से ऐसे संशो-, संशोधन हैं जो यहाँ किए जाएंगे, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स हैं जो इसे लागू करने के लिए किए जाएंगे, सारी चीज़ें हम आज के इस सेशन में डिस्कस करेंगे। इस पूरे सेशन को एक्सेस करने के लिए, पूरे कंटेंट को एक्सेस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट Apni Pathshala डॉट कॉम पर जाकर इसे एक्सेस कर सकते हैं। इंग्लिश current affairs और हिंदी current affairs की पूरी पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगी। चलिए, तो One Nation One Election अगर हम कहें तो एक देश एक चुनाव, एकता की और एक नई दिशा में कदम रखने का ये कॉन्सेप्ट है। रिलेवेंट है हमारे paper GS paper 2 federalism, government policies और इंटरवेंशन से। तो आइए समझते हैं कि why it has been in the news, ये सुर्खियों में क्यों रहा है। हाल ही में जो हमारी केंद्र मंत्रिमंडल है, यूनियन कैबिनेट है, उन्होंने बोल सकते हैं साइमल्टेनियस इलेक्शन, मतलब एक ही साथ चुनाव करने की जो प्रक्रिया है देश भर में, उसको यहाँ पर अप्रूव किया है, जिसमें लोकसभा, आपका जो निम्न सदन है, आपकी जितनी भी राज्य की विधानसभाएं हैं, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, और जितनी भी स्थानीय निकाय हैं, जितने भी लोकल बॉडीज़ हैं जैसे कि म्युनिसिपैलिटीज़ और पंचायत्स, तीनों ही तरह के टीयर्स में या तीनों ही तरह के स्तर पर जो चुनाव होंगे वो एक साथ होने का यहाँ पर प्रपोजल जो है उसे अप्रूव कर दिया है। अब ये जो निर्णय आया है ये एक हाई लेवल कमेटी के रिकमेंड, एक उच्च स्तरीय कमेटी के रिकमेंडेशन के द्वारा लाया गया है। ये उच्च स्तरीय कमेटी पिछले वर्ष रामनाथ कोविंद जी, जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं, उनकी अध्यक्षता में ये कमेटी बनाई गई थी, जिन्होंने One Nation One Election plan के अंतर्गत उनकी रिपोर्ट को सबमिट किया था 14 मार्च को। यहाँ पर आप पीआईबी की रिपोर्ट भी देख सकते हैं कि रिपोर्ट के अंदर 18,626 पेज की ये पूरी रिपोर्ट बनाई है। करीबन एक साल यहाँ पर हो गया है समिति को बने हुए, और इन्होंने जो श्री रामनाथ जी कोविंद जी थे, जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट है, उनकी चेयरमैनशिप के तहत यहाँ पर इस कमेटी को बनाया गया था। यहाँ पर उन्होंने क्या रिकमेंडेशंस करी हैं, क्या यहाँ पर सुझाव दिए हैं, सारी चीज़ें अभी हम डिस्कस करेंगे। और इसी रिपोर्ट के सबमिशन के तहत One Nation One Election फिर से चर्चा में आ गया है।
तो चलिए समझते हैं कि एक साथ चुनाव होना मतलब साइमल्टेनियस इलेक्शन का मतलब क्या है। तो सीधी सी बात है कि आपकी देखिए अगर हम बात करें तो हमारा जो स्ट्रक्चर है गवर्नमेंट का, it's like कि आपकी पार्लियामेंट है सेंट्रल लेवल पे, केंद्र स्तर पर आपकी संसद है। संसद के दो सदन हैं, टू हाउसेज are there, जिनको हम लोकसभा और राज्यसभा कहते हैं। उसके बाद उसी तरह से हमारे राज्यों में राज्यों में कानून बनाने के लिए जो हमारी विधानसभा होती है, विधान परिषद जो है वो हर राज्य में नहीं है। जो हमारी पार्लियामेंट है, यहाँ पर अगर हम बात करें तो that is a form of bicameral legislature. राज्यों में यूनिकैमरलिज्म ही है, राइट, दो हाउसेस हर एक राज्य में नहीं है, कुछ राज्यों को छोड़ के। तो जितने भी, क्योंकि अगर हम देखें तो हमारे यहाँ पर लोकसभा में डायरेक्ट इलेक्शन होके हमारे एमपी सेलेक्ट होते हैं, साथ ही में राज्यों की विधानसभाओं में भी सीधे तौर पर निर्वाचित होके यहाँ पे एमएलएज यहाँ पर हमारे इलेक्ट होते हैं। तो जितनी भी हमारे लोकसभा के इलेक्शन, आपके विधानसभा के इलेक्शन, साथ ही में जो स्थानीय निकाय हैं मतलब म्युनिसिपैलिटी और पंचायत, इन तीनों ही स्तर के इलेक्शन एक साथ हो जाएं एक ही दिन, मतलब एक ही दिन पे एक ही समय पर एक वोटर तीनों स्तर के जो बोल सकते हैं लोग हैं उन्हें निर्वाचित कर सके। ये साइमल्टेनियस इलेक्शन का कॉन्सेप्ट है। और करंटली अगर हम बात करें तो ये अलग अलग स्तर पे होते, मतलब एक साथ नहीं होते कि पंचायत के एक साथ इलेक्शन हो रहे हों या फिर पंचायत, लोकसभा, लेजिस्लेटिव असेंबली, इनके एक साथ अभी नहीं होते, अलग अलग होते हैं। तीनों को एक साथ यहाँ पर इलेक्शन जो है वो करवाया जाए, यही साइमल्टेनियस इलेक्शन का मतलब है। अब इसका मतलब ये नहीं कि पूरे देश में ही एक ही दिन जाके आप वोट डाल रहे हैं, नहीं, अलग अलग फेजेस में हो सकता है। बस तीनों जो स्तर हैं उन तीनों स्तर पे जो निर्वाचन हो वो एक ही समय पर, एक ही डे पर हो। और यही है आपका One Nation One Election, एक देश एक चुनाव। तो ये तो हमने समझा कि यहाँ पर साइमल्टेनियस इलेक्शन क्या होते हैं। क्या ये पहली बार ऐसा सुर्खियों में रहा है या चर्चा में रहा है कि पहले भी इसकी चर्चा हुई है? नहीं, हमारी आज़ादी के बाद जब पहली बार हमारे जनरल इलेक्शंस हुए, आम चुनाव हुए 1951 में, 1951 से लेके जो आखिरी 1966 में जो चुनाव हुए थे, तब तक हम साइमल्टेनियस इलेक्शन ही फॉलो करते थे। तीनों स्तर पर अगर हम बात करें, दो स्तर पर अगर हम बात करें तो आपके विधानसभा और यहाँ पर जो लोकसभा है उनमें एक साथ इलेक्शंस होते थे। पर बाद में कुछ ना कुछ बोल सकते हैं कि यहाँ पर गवर्नमेंट सरकारें गिर गई या आगे पीछे सरकारों की बनने की वजह से यहाँ पर साइमल्टेनियस इलेक्शंस धीरे धीरे बंद होने लगे। और उसके बाद अगर हम ध्यान दें तो ये हर साल की तरह अलग अलग स्तर पे हर, हर एक साल में इलेक्शंस होने लगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये पहले भी हो चुके हैं। इस तरह से अगर आप कुछ ग्लिम्पसेस देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1951, 52, 57, 1957 में, 1962 में, 1966 में, तो चारों ही यहाँ पर अगर हम बात करें तो फर्स्ट फोर जो इलेक्शंस हुए हैं उनमें साइमल्टेनियस इलेक्शंस हुए थे। अब आती है बात कि ये जो रिकमेंडेशन हाल ही में जो सुझाव भेजे हैं हाई लेवल कमेटी ने, ये कितने इम्पॉर्टेंट है और कौन से महत्वपूर्ण सुझाव हैं जो इस कमेटी ने पेश किए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पर इसको लाने के लिए, One Nation One Election को लाने के लिए दो तरह के संविधान संशोधन के बिल लाए जाएंगे। हम आखिर में भी चर्चा करेंगे, पर ब्रीफ में अगर हम देखें तो जो संविधान है, ठीक है, वो अमेंड होगा, उसका मतलब संशो-, संशो-, संशोधन होगा और दो संशोधन वाले यहाँ पर बिल पेश किए जाएंगे। सबसे पहला लोकसभा और जो आपकी विधानसभा है इनके एक साथ चुनाव होने के लिए बिल पेश किया जाएगा और इस बिल में स्टेट का रेटिफिकेशन नहीं चाहिए, no ratification by the state, मतलब राज्यों का अनुसमर्थन यहाँ पर ज़रूरी नहीं है पहले कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को, बिल के लिए। दूसरे की बात करें तो जो आपकी म्युनिसिपैलिटी और जो आपकी पंचायत है, जो नगर निगम और पंचायत है, उनके एक साथ लोकसभा और विधानसभा के साथ इलेक्शन होना, मतलब विद इन हंड्रेड डेज के अंदर। सीधा सा मतलब है कि पहला तो आपका संस-, जो संविधान स-, संशोधन बिल लाया जाएगा उसमें किसकी बात की जाएगी कि लोकसभा और विधानसभा के एक साथ क्या हो, इलेक्शन हो। दूसरे बिल में जो नगर निगम और पंचायत है उनके इलेक्शन भी लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शन के सौ दिनों के अंतर्गत ही यहाँ पर इनके भी इलेक्शंस हो जाए, इस तरह का यहाँ पर दूसरा बिल लाया जाएगा। और इस बिल के लिए ऑफ कोर्स आधे से कम से कम यहाँ पर आधे राज्यों की अनुमति चाहिए होगी, ratified by not less than half of the state. तो दो तरह के यहाँ पर संविधान संशोधन बिल यहाँ पर लाए जाएंगे। अब मुख्य बात ये हो रही है कि कितने संशोधन किए जाएंगे। अगर one nation one election concept को लागू करना है तो बहुत सारे, अगर हम यहाँ देखें तो पंद्रह बोल रहे हैं कुछ लोग, अठारह बोल रहे हैं, तो यहाँ पर पंद्रह से अठारह संशोधन किए जाएंगे। मुख्य रूप से अगर हम देखें तो पांच ऐसे बड़े संशोधन हैं जो हमारे अनुच्छेद में किए जाएंगे। सबसे पहले एक साथ चुनाव करने के लिए कम से कम पांच अनुच्छेदों में क्या होगा, संशोधन की आवश्यकता है। Five articles will be amended. जैसे कि तिरासी, आर्टिकल तिरासी जो बात करता है संसद के सदनों की अवधि, मतलब ड्यूरेशन ऑफ पार्लियामेंट, जो आपके हाउसेज हैं लोकसभा राज्यसभा।
85 की बात करें तो राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा को भंग करना, जो डिसॉल्व करता है प्रेसिडेंट, राइट, तो राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा को भंग करना, ये 85 आर्टिकल है। 172 आर्टिकल विधानसभाओं की अवधि को लेकर है। 174 आर्टिकल विधानसभाओं को भंग भंग करने से संबंधित है। और आर्टिकल 356 जो कि राष्ट्रपति शासन, जो प्रेसिडेंट रूल है, उससे संबंधित है। तो मेजर मेजर रूप से इन सारे अनुच्छेदों के अंदर क्या होंगे, आर्टिकल्स के अंदर संशोधन किए जाएंगे मुख्य रूप से। इसके अलावा इस जो कमेटी है उन्होंने नए आर्टिकल, नया अनुच्छेद 82 ए को भी यहाँ पर लागू करने की क्या बोली है, यहाँ पर रिकमेंडेशन दी है। जो आर्टिकल 82 है वो डीलिमिटेशन से संबंधित है, परिसीमन से संबंधित है, जिसके अंदर हम लोकसभा और जो विधानसभाओं की सीटों की संख्या है उनके क्षेत्रों के हिसाब से, जो निर्वाचित क्षेत्र है उनके हिसाब से हम यहाँ पर सीमा तय करते हैं। तो इसके अंदर 82 ए मतलब एक नया अनुच्छेद डालने की यहाँ पर घोषणा करी है 82 ए, जो कि लोकसभा और स्टेट असेंबली मतलब लोकसभा और विधानसभा के जो इलेक्शंस होंगे उनको एक साथ यहाँ पर चुनाव की प्रणाली को सुनिश्चित करेगा। तो नया आर्टिकल 82 ए यहाँ पर इंसर्ट करने की यहाँ पर क्या दी है, रिकमेंडेशन दी है। साथ ही में दूसरा नया आर्टिकल 324 ए को यहाँ पर इंक्लूड करने के लिए बोला गया है, जिसमें जितनी भी स्थानीय निकाय मतलब लोकल बॉडीज, आपका नगर निगम, म्युनिसिपैलिटी और पंचायत हैं, पंचायत के जो इलेक्शन हैं वो लोकसभा और राज्यसभा के, सॉरी लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शंस के साथ यहाँ पर किए जाएंगे। तो ये दो नए आर्टिकल्स जो हैं यहाँ पर ये लागू करने के लिए रिकमेंड इन्होंने किया है, 82 ए और 324 ए। इसके बाद single electoral roll and election ID, जो एकल मतदाता बोल सकते हैं रोल है या बोल सकते हैं एकल मतदाता सूची है, राइट, उसको भी यहाँ पर प्रिपेयर करने के लिए एक और कुछ अमेंडमेंट किए जाएंगे। यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है हमारी, वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के साथ कंसल्ट करके तीनों टीयर मतलब तीनों स्तर के जो इलेक्शंस होंगे उनके लिए एक सिंगल इलेक्टोरल रोल प्रिपेयर करेगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो स्टेट इलेक्शन कमीशन की पावर है वो ईसीआई को दी जा रही है एक तौर पे, जिससे 243 के, 243 ZG ये कुछ आर्टिकल्स जो हैं यहाँ पर क्या हो सकते हैं, यहाँ पर क्रॉस हो सकते हैं, कॉन्फ्लिक्ट में आ सकते हैं। तो ये चीज़ हमने देखी कि यहाँ पर कौन-कौन से संशोधन किए जाएंगे और क्या-क्या यहाँ पर प्रावधान है, राइट, कौन-कौन से नए आर्टिकल्स हैं जिनको इंसर्ट करने के, इंक्लूड करने की यहाँ पर कमेटी ने रिकमेंडेशन दी है।
अब आइए जानते हैं कि ज़रूरत क्या है साइमल्टेनियस इलेक्शन, मतलब एक साथ चुनाव करने की ज़रूरत क्या है, व्हाट इज़ द नीड। तो यहाँ अगर हम देखें तो आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि लोकसभा के जो आम चुनाव होते हैं उनमें करीबन जो हमारी केंद्र है वो 4000 करोड़ के लगभग खर्च कर देती है। तो अगर हम मोटे-मोटे तौर पे बात करें तो उसके बाद जब राज्य सभाओं या राज्य विधानसभाओं में जो बोल सकते हैं चुनाव होते होंगे उनके लिए अलग से कॉस्ट लगती होगी। तो यहाँ पर कॉस्ट को बचाने के लिए, कॉस्ट रिडक्शन यहाँ पर करने के लिए हम एक साथ इलेक्शंस करवा सकते हैं। दूसरा, क्योंकि हम जानते हैं कि हर साल कहीं ना कहीं इलेक्शंस रह रहे हैं, तो जो हमारे मंत्री हैं, जो हमारे कैंडिडेट्स हैं, वो हमेशा उस कैंपेन मोड में रहते हैं, जिससे हमारे डेवलपमेंट्स पे आप बोल सकते हैं कि नीति जो पॉलिसी बना रहे हैं, पब्लिक पॉलिसी बना रहे हैं, गवर्नेंस है, उस पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है। कोड ऑफ कंडक्ट आप जैसे कि जानते हैं कि आचार संहिता लग जाती है 45-60 दिन के लिए, उसमें जितने भी घोषणाएं हैं वो सरकार नहीं कर पाती, डेवलपमेंटल प्रोजेक्ट्स रुक जाते हैं, तो ओवरऑल हमारी इकोनॉमी पे भी बर्डन पड़ता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो जो एफिशिएंसी है गवर्नेंस की, काम करने की जो क्षमता है वो कम होती है। वोटर्स यहाँ पर फटीग फील करते हैं क्योंकि उन्हें अलग-अलग स्तर पर अपना जो वोट है वो देने जाना होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो नीड है, ज़रूरत है, क्योंकि बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो स्ट्रीमलाइन हो जाएगी अगर हम एक ही साथ यहाँ पर इलेक्शंस को करवा सकेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि साइमल्टेनियस इलेक्शन लाने के लिए आपके दो तरह के बिल, मतलब संविधान संशोधन बिल पेश किए जाएंगे। पहला संविधान संशोधन जिसमें स्पेशल मेजॉरिटी आपको चाहिए, राइट, स्पेशल मेजॉरिटी दोनों ही लोकसभा और राज्यसभा में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका जो पहला संशोध, संविधान संशोधन बिल होगा उसमें आपको स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होगी, क्लियर, लोकसभा और राज्यसभा में, जिसमें एटलीस्ट आधे जो टोटल मेंबरशिप है राज्यसभा और लोकसभा के टोटल मेंबर्स हैं उनके एटलीस्ट आधे लोग तो इसके फेवर में होने चाहिए। साथ ही में जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है, मतलब जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं उनमें और 2/3 वोटिंग यहाँ पर मस्ट अप्रूव होनी चाहिए। तो स्पेशल मेजॉरिटी से पहले तो पास होना, साथ ही में अगर हम बात करें तो आधे से ज़्यादा लोग इस फेवर में होने चाहिए दोनों ही सदनों के जितने भी मेंबर्स हैं। और दूसरी चीज़ हमने देखी जो मेंबर्स प्रेजेंट हैं, राइट, उनमें 2/3 मेंबर की प्रेजेंट एंड वोटिंग यहाँ पर चाहिए इस बिल को यहाँ पर पारित करने के लिए। उसके बाद सेकंड जो संशोधन बिल है जिसमें हम जितने भी लोकल बॉडी के इलेक्शंस लोकसभा और विधानसभा के साथ करवाने के लिए लेकर आएंगे, तो इसमें एटलीस्ट आधी से ज़्यादा, मतलब आधी, कम से कम आधी जो आपकी राज्य विधानसभाएं हैं उनका यहाँ पर रेटिफिकेशन ज़रूरी है। और ये इसलिए क्योंकि जो राज्य सूची है उसके अंदर आता है आपका लोकल गवर्नमेंट वाला सब्जेक्ट, तो इसके लिए आपको स्टेट्स की अथॉरिटी भी लेनी पड़ेगी इस तरह के कानून को पास करने के लिए, बिल को पास करने के लिए। तो इस तरह से अपन ने समझा कि कौन सी कमेटी है, कौन कौन से संशोधन प्रस्तावित हैं, राइट, कौन से मुख्य पांच यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किए जाएंगे, किन अनुच्छेद में किए जाएंगे, कौन से नए अनुच्छेद यहाँ पर आर्टिकल्स इंक्लूड होंगे, क्या ज़रूरत है और किस तरह से यहाँ पर बिल जो है वो पेश किया जाएगा और पास किया जाएगा। अब अगर हम आगे बढ़ें तो आखिर में अगर हम देखें कि what is the way forward, कि आगे हम क्या-क्या स्टेप्स ले सकते हैं। शेड्यूल करना लेजिस्लेटिव इलेक्शन, मतलब बोल सकते हैं कि आपके विधानसभा और लोकसभा के इलेक्शन को एक साथ शेड्यूल करना एक one of the challenging task है, बट अगर ऐसा होता है तो काफ़ी सिंक्रोनाइज्ड वे में हमारी इलेक्टोरल साइकिल रहेगी। ये भी हमें इंश्योर करना होगा कि आप भली तीनों स्तर पर एक साथ निर्वाचन कर रहे हैं बट वो फ्री एंड फेयर मैनर में हो, जैसे जो इंटेग्रिटी है, राइट, किसी के भी वोट की, वो यहाँ पर उसकी वैल्यू जो है, उसकी कीमत जो है वो यहाँ पर हमें दिखाई दे। इसके अलावा आप यहाँ पर अगर फिजिकली पॉसिबल नहीं हो तो टेक्नोलॉजिकल इंक्लूजन कर सकते हैं। आप इलेक्ट्रॉनिक वोटर आईडी कार्ड्स यहाँ पर वोट, वोटर जो आईडी कार्ड है वो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, जिससे जो वोटर रजिस्टर करेगा उसकी एक्यूरेसी पे कोई सवाल नहीं आएगा, राइट, डिजिटलाइज हो जाएगा एक तरह से। और आखिर में अगर हम बात करें तो हमारा जो पूरा बर्डन है वो कहीं ना कहीं हमारा, अ, यूनियन गवर्नमेंट पे ही रहता है, केंद्र सरकार पे रहता है इलेक्शन का। तो हमें स्टेट फंडिंग जो होती है इलेक्शंस की, राइट, वो भी यहाँ पर हमें क्या करना होगा, उसको भी थोड़ा सा यहाँ पर इंक्लूजन देना होगा। और साथ ही में अगर हम बात करें तो जो रोल, क्योंकि हमें पता है कि जब भी कोई भी कैंडिडेट यहाँ पर, आ, एक तरह से इलेक्शन लड़ेगा तो वो बहुत सारे अलग-अलग तरीक़ों से अपने पैसों का इंतज़ाम करना, उसमें करप्शन भी यहाँ पर रुकेगा, बहुत सारी चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो जाएगी। तो कहीं ना कहीं it's a positive step. अब इतने बड़े देश में इसको इफेक्टिवली इम्प्लीमेंट करना ये हमारे लिए एक चैलेंज है, but that's up to the administration कि यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरह से इसे लागू किया जाएगा। तो यहाँ पर ये पूरी चर्चा करी हमने one nation one election के बारे में। अगर आपको पूरा कंटेंट रीड करना है तो आप हमारी वेबसाइट Apni Pathshala डॉट कॉम पर जाके चेक कर सकते हैं। I hope you have enjoyed the session. Thank you so much for watching.